वेलकम टो माई चैनल मीतु शर्मा प्लीज लाइक शेर एंड सब्सक्राइब वेलकम टो माई चैनल मीतु शर्मा आज हम लोग मालिश बच्चों को क्यों की जाती है और उसके क्या बैनेफिट्स है वो पूरा डेटेल से हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो वीडियो में अंतक बने रहेगा कि लास्ट में कुछ आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे आप अपने बच्चों का सबके स्वस्थ के वारे में अच्छे से जान पाएंगे कि वो बिल्कुल ठीक हैं कि नहीं तो चलिए अब हम बताते हैं कि जो मालिश है बच्चों को क्यों की जाती है और उसके क्या बैनेफिट्स होते हैं कि सबसे पहले तो मालिश करने से बच्चों में ताकत आती है उनके श्रीर में फ्लेक्सिबिलिटी यह उनका जो शारीरिक और -मानसिक-दोनेव काश होता है क्योंकि जब हम लोग मालिश करते हैं किसी भी ओयल से जब भी आप बच्चों को मालिश करते हैं जब आप उसके प्यार के तले मलते हैं उनके हाथों को मलते हैं थोड़ा सो ओयल लेकि उनकी छाती में पुश करते हैं ताकि जो ओयल है वो उनकी छाती के अंदर जाए और उनक सिर पर अच्छे से मालिष किजी ताकि उनका सिर है वो गोल में हाथ की अच्छे से मालिष कीजिए अच्छे से रगड़ से यह जा यह की हलbor में आफिन और यह चुछ बच्छे नौइए है मालिश के समय पर यह नैच्रल है कि बच्चे रोएंगे ही रोएंगे पर आपको उनका रोना देखके यह नहीं कहना है कि मालिश नहीं करवाना है नहीं बच्चे रोएंगे थोड़ दिर रोएंगे बट उसके बाद उनको काफी रिलाक्स मिलेगा तो यह नॉर्मल है कि भबराईये नहीं बाकि बच्ये की अच्छ से कीजिए उनके गृषी कि ताकि उनके पैर गरम हो और उनको अच्छे से रिलैक्स कि इसलिए दिन कम सभीच को गिम आले कि बहुत जल्दी चलने लगते हैं मत उनकर शारीरिक और मानसरी विकास और जुपर उनकी कितुनना में तेजी से होता इसलिए आप मालिश को कभी भी 스. annex कीजे दिन में कम से कम 5 से साथ मा समय मालिश कीजे अगर आपका बच्चा बछूटा है हां अगर आपका बच्चा थीन ड़ा हमेशा क icing आप दिन में दो BAR मालिश कर सकते हैं जारा को बच्चा Hudson दुख में स्किप मत कीजिए किशी का Frau 5-687 गов있 का बचा बच्चा बिद्गल्ट बच्च अगर इस solamente जा इसलिए मालिश कर सकते हैं या रात में शोलो अमें मालिश कीजिए तब आपको ठीक रहेगा य। माषज से ऐक ते बच्चों को नीन्ड बहुतत अच्छी आती है 9 arbeitet कि हो जाते हैं तो इसलिए मालिष को हमेशा कीजी और उनकी जो बैक है उनको अच्छे से मली ताकि जो लैपविर होते हिए इसमें बच्चों की मालिष कर सकते हैं स्पेचलि जब बहुत गर्मी आती है तो आप बच्चों को जो जो समय होता है आप उसमें उनकी पाउडर से मालिश कर दीजी ताकि बच्छे assayi relax होके सो जाएं क्योंकि बिना मालिश किये बच्छे नहीं सो ध्याएं कि बॉडडी पर नहीं मिलता है इसलिए मालिश तो compulsory है अगर आपका बच्चा रोता भी है तब भी आप मालिश कीजिए आपने अक्सर देखा होगा कई बच्चे बहुत दूबले पतले होते हैं पर जब उन बच्चों की रेगुलर बेस पे मालिश होती रहती है तो उन बच्चों में अलग सा एक निखार आजाता है जी बैनि क्लास है वह बहुत तेजी से होता है इसलिए आप कभी भी मालिश को स्किप मत कीजिए अगर बच्चा रोता भी है तो कोई बात नहीं थोड़ा सा रोएगा बट उसका जो बैनिफिट है उसको आगे चलके आपके बच्चे को ही मिलेगा अगर आपका बच्चा स्वस्त रह अगर आपको मालिश करनी आती है तो आप हलके हाल से पाउडर से मालिश कीजिए मतलब आप अपने बच्चों को मालिश कीजिए क्योंकि उसकी बाडी में जितना जाएगा जितना पाउडर जाएगा वह सब अब्सॉफ कर लेगा और जो अब्सॉफ कर लेगा तो उसका बै मालिश रेगुलर बेस पे कीजिए किस ओयल से मालिश करनी चाहिए बच्चों की वह आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा मैं उसका वीडियो अलग से बनाऊंगी कि घर्मी सर्दी और बारिश में कि मौसर में आप किस-किस ओयल से बच्चों की मालिश कर सकते हैं और उसके क्या बेनिफ्यूट्स होते हैं तो मैं उसका डिटेल से वीडियो बनाऊंगी अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्रीस मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए है तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ओके बाई